हलो स्टूडेंट्स, वेलकम टो ग्लोबल ऑनलाइन, इस अंकीता सूथ, सो वेस्ट मिंगों से दो हजार चॉबिस के पेपर वन की तयारी में आपको हेल्प करने के लिए आज मैं 20 ऐसे important topics के नाम आपको बताऊंगी, जो कि हर साल पेपर में पूछे जाते हैं upcoming exam में भी sure है कि ये 20 topics में से आपको questions जरूर देखने को मिलेंगे और ये अगर आप पढ़ लेते हो तो बहुत आसानी से आप अपने first attempt में भी paper को qualify कर सकते हैं तो चलिए फिर discussion को शुरू करते हैं तो ये 10 units है paper 1 की जिसमें हम सबसे पहले unit 1 teaching aptitude से शुरू करेंगे तो सबसे पहला topic है teaching aptitude का levels of teaching यानि के शिक्षन के स्थर levels जो होते हैं teaching के वो 3 होते हैं जिनके नाम भी आपको याद रखने हैं इनकी functionalities भी याद रखनी है और proponent भी याद रखनी है proponent का मतलब होता है कि किनों ने ये levels को नाम दिया और किनों ने इसके बारे में define किया match the following से related ये question जरूर paper में पूछे जाते हैं दूसरा important topic है online teaching method online teaching method में वैसे तो बहुत सारे methods हैं बहुत सारे applications हैं लेकिन जो सबसे ज़ादा सवाल पूछे जाते हैं वो पूछे जाते हैं इन दो topics में से जिसमें पहला है स्वयम और दूसरा है स्वयम प्रभा आपको याद रखना है इनके क्या-क्या features हैं स्वयम platform हमें क्या-क्या provide करवाता है स्वयम प्रभा हमें क्या-क्या provide करवाता है आज तक कैसे MCQs इन topics में से पूछे गए हैं इन पर भी हमें ध्यान देना है तीसरा important topic है evaluation evaluation को हिंदी में बोला जाता है मुल्यांकन या फिर मुल्यांकन प्रणाली इसके अलग-अलग types होते हैं हर type के कुछ minor differences होते हैं similarities होती हैं जहां से paper में question आता है और बहुत असान topics हैं guaranteed questions आपको देखने को मिलेंगे अब देखें students exam को qualify करने के लिए ये important topics आपको पढ़ने ही है साथ ही आपको ये भी देखना है कि किस topic में से किस level का question आता है किस topic में से easy question आ रहा है किस में से थोड़ा सा tough question आ रहा है ये सब के हिसाब से आपको तयारी करनी है and सभी चीजों का ध्यान रखते हुए paper 1 का complete course में आपके लिए लेकर आई हूँ जिसके लिए new batch 1st October से start हो रहा है इस new batch की सबसे खास बात ये है किसमें आपको रोज 2-3 live lectures के साथ exam से पहले 100% syllabus तो पूरा हो ही जाएगा साथ ही students आपको live mock test भी हम practice करवाएंगे जिसमें से as a test questions exam में आते है इस group की खास बात ये है कि इसके साथ आपको एक special whatsapp group में add किया जाएगा जिसमें आपको हर class के बाद pdf notes मिल जाएंगे जिससे के students आप अपने notes बनाने का समय भी बचा सकते हो revision के लिए unit wise questions भी है explanation के साथ ताकि अगर concept clear नहीं है उस question के answer नहीं आता तो आप explanation देखकर उस concepts को अच्छे से साथ में समझते रहे तो ये बहुत ही अच्छा course है आपको paper one में इससे बहतर कुछ नहीं मिल सकता तो आप ये तो whatsapp numbers दे रही हूं इन पर contact कर लीजिए साथ ही students free videos और mock test attempt करने के लिए global online आपको ज़रूर डाउनलोड करिएगा store section पर search bar में आपको course का नाम लिखना है content पर जाएंगे तो आप यहां पर देखेंगे कि हमारे सामने separate courses है Hindi, English, Bilingual ठीक है हर एक course में आप यहां पर देखोगे unit wise folders आपको मिल जाएंगे आप चाहो तो किसी भी unit से revision अपनी शुरू कर सकते हो revision के लिए question bank भी यहां पर available है तो आप सभी जल्दे से इन numbers पर contact कर लीजे so अगला topic जो है वो मैं आपको research aptitude से बताती हूँ तो research aptitude में सबसे पहले आपको पढ़ कर जाना है types of research जिसमें कि हमारे पास 15 से 20 types होते हैं उनमें थोड़े थोड़े से differences हैं हमें पता लगता है कि कौन सा research किस फिल्ड में use होता है किस तरह की शोध के लिए हम कौन सा प्रकार इस्तेमाल करते हैं तो ये सारे चीजे types of research में आती हैं लेकिन इसमें major focus हमारा होना चाहिए qualitative research और quantitative research पर जिसको हिंदी में गुणात्मक और मातरात्मक अनुसंधान बोलते हैं पांचवा important topic है steps of research तो steps में आपने सरफ ये नहीं समझना कि 7-8 steps हैं इनको याद रख लो और हो गया ऐसा बिल्कुल भी नहीं है steps of research में ही हमारे पास कुछ important topics आते हैं जैसे कि एक step होता है sampling sampling यानि कि नमूना करण इसके जो भी types हैं वो हमें ध्यान से पढ़ने है इसके previous year questions हमें ध्यान से पढ़ने है 7th number पर आता है steps of research का ही part है that is your hypothesis hypothesis का मतलब होता है परिकल्पना करना इसके कैसे कैसे types होते हैं hypothesis में कैसे कैसे errors होते हैं ये हमें पढ़कर जाना है यहां से भी सवाल paper में 100% आते ही है तो research aptitude में देखो 5 सवाल paper में आते हैं जिसमें से 4 topics तो मैंने आपको यहीं पर बता दिए इसके बार फिर 8th number पर जो topic रहेगा वो रहेगा communication unit से जिसमें की हमें types of communication पढ़ना है majorly इसमें हमारे पास verbal and non-verbal communication रहता है लेकिन इसके अलावा और भी communication है जैसे की interpersonal communication है यानि की व्यक्तिगत communication है संचार है intra-personal होता है व्यक्तिगत इंट्रा-personal है mass communication है group communication है फिर हमारे पास horizontal communication है फिर हमारे पास vertical communication है तो यह सब चीजें हमें पढ़कर जानी है 9th important topic communication से आता है barriers of communication communication यानि की संचार में बाधाए दो व्यक्ति अगर communicate कर रहे हैं दूसरे से बातचीत कर रहे हैं तो उनके बीच में बाधा क्या हो सकती है for example अगर आप मुझसे बात कर रहे हो मेरे घर के आसपास बहुत जादा शोर होता तो क्या हम ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसको अच्छे से देख पाते हैं communication हो पाता नहीं हो पाता ठीक है तो ये barriers of communication होते हैं 10th important topic मैं आपको reasoning से बताती हूँ reasoning में आपको एक सवाल number series में से आएगा या फिर letter series में से आएगा या फिर blood relation से आएगा ये तीनों में से एक में से आपको एक question paper में जरूर देखने को मिलता है 11th most important topic है math में से ही बताना चाहूंगी जो की है percentage, average और ratio ये आपको 3 topics पढ़ कर जाने है क्योंकि इनी 3 topics के base पर आपकी unit number 7 से भी question आते है तो ये आपको पढ़ लेने है unit 7 के लिए भी जरूरी है और unit number 5 में भी आपको help करेंगी ठीक है, students मैं उमीद कर रही हूँ कि आपको ये video पसंद आ रही है full syllabus के 20 topics अभी तो बता रही हूँ लेकिन अगर आप चाहते हूँ कि हर एक unit के at least 10 important topics में आपको बताऊँ हर unit के अलग-अलग video लेकर आऊँ तो वो भी बता सकते हूँ मैं उस पे भी जरूर काम करूँगी अगला important topic आता है logical reasoning में से इससे आपको classical square of opposition जरूर पढ़कर जाना है ठीक है जिसको हमने AEIO के concept से पढ़ा था ये हमें जरूर paper में आता है next topic भी logical reasoning unit का ही है that is your when diagram unit number 6 से when diagram से question आती है और ये एक ऐसे unit है जिसमें students जितना हो सके previous year questions पढ़िए उनी के base पे सवाल paper में आएंगे 14th number पर topic बताती हूँ ICT से तो ICT में एक topic होता है memory unit ठीक है memory unit में छोड़िए सरफ memory आपने देख लेना है memory के अंदर आता है memory के types types में भी आ जाएगा जैसे हमारे पास primary memory है हमारे पास secondary memory है हमारे पास tertiary memory होती है ये हमें पढ़कर के जाना है ठीक है इसके अलावा 15th number पर होता है ICT की कुछ full forms जैसे कि आपसे पूछा जा सकता है कि CPU की full form बता दीजी ये तो बिल्कुल basic मैंने बता दिया समझानी के लिए लेकिन ऐसी full form जा सकती है 16th most important topic आपको बताती हूँ people development and environment unit का इसमें chapter 1 में ही है SDG और MDG जिसको बोला जाता है sustainable development goals and millennium development goals तो ये goals आपको जरूर पढ़कर जाने हैं यहां से जरूर paper में सवाल आते ही आते हैं ठीक है goals के नाम याद रखने है goals का sequence भी याद रखना है उसके बाद फिर 17th topic भी people and environment से ही बताती हूँ तो environment को लेकर के कुछ बहुत सारे acts बनाए गई है बहुत सारे protocols बनाए गई है जो हमें पढ़कर जाने है जैसे कि हमें पूछा जा सकता है क्यों तो protocol क्या है कब बनाया गया क्यों बनाया गया क्या कारण था किस चीज़ के लिए बनाया गया ठीक है हम से पूछा जा सकता है Montreal protocol के बारे में हम लोगों से पूछा जा सकता है कि गाली amendment के बारे में ऐसे बहुत सारे protocols है जो हमें पढ़ करके जाने है don't worry students यह जो course मैंने आपको बताया ठीक है एप में जाकर के download करके देख लो unit wise आपको बहुत सारा free content भी है यह देखो मेरे course में 59 free videos available है तो आप देख सकते हो आइडिया लगा सकते हो कि आपको कितनी जादा help तरेगी ठीक है इन videos को देखके आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से best way में हम आपको पढ़ाते हैं 17 topics हो गए आगे 18th topic आपको higher education system से बताती हूँ जो की है NEP 2020 यह एक ऐसा topic है जिसको आपको बिल्कुल भी ignore नहीं करना है जरूर पढ़कर जाना है 19 नंबर पर आता है ancient universities जिसमें की प्राचीन भारत की universities हैं जैसे की तक्षिला university पूछी जा सकती है नालंदा university पूछी जा सकती है कि क्या क्या पढ़ाया जाता था कौन सी university किस चीज के लिए कि subject के लिए famous थी यह पूछा जा सकता है ठीक है और last topic है 20th topic है हमारा important commissions related to education important commissions में जैसे आप से पूछा जा सकता है कि UGC क्या है AICTE क्या है ठीक है NEPTAL क्या होता है उसके बार ऐसे ही बहुत सारे commissions है ठीक है जो कि paper में जरूर पूछे जाते हैं जैसे कि कुछ और commission है आप से पूछा जा सकता है कि कुछारी commission क्या है university education commission क्या है ऐसे बहुत सारे commissions हैं बहुत सारी एजेंसी है जो कि एजुकेशन को बहतर बनाने के लिए काम करती है और इनके बारे में पेपर में पूछा जा सकता है तो ये 20 ऐसे टॉपिक्स बता दिये जो आप बिल्कुल भी मिस नहीं करके जा सकते हूँ So thank you so much everyone और भी कोई सवाल है तो अपने numbers यहां पर WhatsApp numbers दे रही हूँ आप easily हमें message कर सकते हो text कर सकते हो कि West Bengal के लिए आपको help चाहिए So thank you so much and all the very best